हलो गाईज दिस आदिती शर्मा एंड यू आर वाचिंग नियो एरा जैसा कि दोस्तों हम लास्ट तन तक हमारा किंग्डम प्लांटी का एक ग्रोप टेरेडो फाइटा कम्प्लीट कर चुके थे आज हम जो स्टार्ट करेंगे वो नया ग्रोप होगा जिसका नाम है जिम्नोस करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको detail से एसके थोड़ा सा brief आपको कर दूं इसके वारे में आप जी तक हमने जितने भी प्लांट्स पड़े थे वो कैसे थे या हवन के थे या श्रब्स के फॉर्म में थे एक्च्वल ट्री फॉर्म में कोई नहीं था तो एक्च्वल में जो ट्री हम आसपास हमारे देखते हैं वो बेसिकली या तो एंजियोस्पम होते हैं या जिम्नोस्पम होते हैं ठीक है दोस्तों तो आज हम बेसिकली जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो basically angiostrum या फिर gymino sperm के होते हैं ठीक है दोस्तों start करते हैं बिना देर क्यों है तो यह gymno inode juorc 2 होता है इसको हमße 4 पार्ट में डिवाइड कर देते जीमणों का मतलब होता है naked क्या मतलब होता है naked और sperm का मतलब होता है seed क्या मतलब हुआ naked seed naked seed का मतलब है कि यहाँ पर ovule तो बन रहा है लेकिन ovary wall नहीं बन रही है ovary wall absent है ठीक है इसको note कर लेते हैं naked का का मतलब basically इसका interpretation की बात करने तो क्या है ovule तो है but not covered by not covered by ovary wall ovary wall both before and after fertilization यह point आपको याद रखना है बहुत important point है जिम्नोस्पम के point of view से क्योंकि जो differentiating feature है हम उसकी बात कर रहे हैं अभी differentiating feature क्या है कि ovule तो है लेकिन not covered by not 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 covered by जो थी वो divided हुई थी root में root कैसी होती है जो यहाँ पर root देखी जाती है जिम्नोस्पम में वो किस तरह की होती है तो root की हम बात कर लेते है root होती है यहाँ पर tap root कैसी होती है tap roots ठीके दोस्तों अच्छा इस्टेम की बात करें तो इस्टेम यहाँ पर दो टाइप की होती है या तो होती है अन ब्रांच या फिर होती है ब्रांच leaves की हम बात करेंगे तो leaves यहाँ पर दो टाइप की देखने को मिलती है या तो simple होती है या फिर compound होती है ठीक है दोस्तों चलिए तो अब अभी तक हमने क्या देखा कि जो roots की होती है रूट में, stem में, leaves की होती है और इनके जो detail है की root में, stem में और leaves की जो detail है वो हम basic लिए पढ़ते हैं हमारे chapter number 5 जिसका नाम है morphology ठीक है? लेकिन हम morphology वहाँ जो पढ़ेंगे वो angiospumps की पढ़ेंगे किस की पढ़ेंगे? angiospumps की तो हमको यहां पर थोड़ा सा तो आगे जाना पड़ेगा क्योंकि जिम्नोस्पम् की मौफलोजी हम नहीं पढ़ने वाले हम पर क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है लेकिन अगर हम небेशिकली जिम्नोस्पम् को थोड़ा बहुत जानना चाहें तो वो यही मौकाई की आप जान सकते हैं इसके अलाबा आपके syllabus में नहीं है ठीक है बहुत जादा detail से लेकिन हम थोड़ा idea तो at least लेके चलेंगे और जो भी मैं ideas लेके चल रहा हूं वो बहुत जादा important और आपको याद भी रखने एसा नहीं कि एक बार सुनके निकाल दिया आपको याद रखने हैं ठीक है दोस्तों चलिए हम बात करते है roots की तो जो यहाँ पर tap roots लिखी है तो tap roots में बहुत बात exactly करना चाहूंगा कि यहाँ पर आपको दो type के और नाम plants के याद रखने पड़ेंगे एक तो होता पाइनस एक होता है साइकस I hope सबने पाइनस और साइकस का नाम सुना होगा अगर नहीं सुना है तो मैं पाइनस साइकस आपको detail में examples के मैं आएंगे जब हम end कर रहे होंगे इस chapter का इस point का basically लेकिन उसके पहले मैं एक hint देता हूँ आपको पाइनस साइकस आपने कहा देखे होंगे किसी ने भी हिमालयास वाली कोई movies देखी है जहाँ पर हिमालयास देख रहे हो या फिर नॉर्थ साइड देख रहा हो इंडिया का नहीं देखे होगी जो fight movie है war movie है कई सारी like मात तुझे सलाम बहुत पुरानी movie है तो यह आपको याद रखना है एक idea दे रहा था कि पीड कैसे होते हैं और बाकी आपने पीड जो देखे होंगे साइकस को अगर imagine करना चाहते हैं तो आपने date palm वगरा के या coconut के पीड देखे होंगे कुछ similarity उसकी होती है उस तरह से ठीक है चलिए हम बात करते हैं तो हम pinus की बात करते है pinus basically क्या करता है mycorrhiza बनाता है basically यह symbiotic relationship शो करता है फंजाई के साथ ठीक है और क्या form करता है mycorrhiza pinus की बात करिए pinus क्या form करता है mycorrhiza लेकिन साइकस में एक important चीज़ याद रखेगा साइकस के पास tap root तो है correlate roots अब आप कहेंगे सार एक तरह की root है root का काम है पानी को खींचना न्यूट्रिंट्स को खींचना वह तो tap roots खींची लेगी फिर correlate roots किस काम के लिए likewise यहाँ पर mycorrhiza तो सार strengthen provide कर रहा था इसलिए mycorrhiza की जरुवत पड़ रही थी यहाँ क्या यूज आ गया correlate roots में आप याद रखिएगा दोस्तों correlate roots basically जो काम आती है वह आती है nitrogen fixation के लिए कुछ लों की बत्ती जली होगी शायद जो की generally बुझी रहती है nitrogen fixation याद आ रहा है कुछ BGA में हमने पढ़ा था correlate roots of psychos याद आया किसी को नहीं याद आया तो BGA जाके दुवारा revise करिएगा आपको वहाँ पर मिलेगा ठीक है तो वहाँ पर हमने क्या बात की थी nitrogen fixation की जो की कौन करवाता है correlate roots of psychos एक example पढ़ाता जा हमने symbiotic relationship पढ़ रहे थे ठीक है दोस्तों चलिए तो यहाँ तक तो हमने roots की बात कर ली अब roots में अगर आपका है sir और details आपने नहीं बताया है roots तो type भी होते हैं तो मैंने जैसे की बोला morphology पढ़ेंगे पर एक मेर idea आपको दे देता हूँ roots basically तीन type की होती है एक tap root होती है एक advantageous root होती है एक fibrous root होती है ठीक है दोस्तों tap root जो होती है वो direct elongation होता है primary part का है जो की हमने पढ़ा है बागे advantageous और fibrous की details में हम नहीं जाएंगे क्योंकि उसका कोई sense यहाँ पर बनता नहीं है ठीक है दोस्तों चलिए discuss करते हैं आगे roots complete होने के बाद हम बात करेंगे stem की stem कितने type की है या तो branch थे है या फिर unbranch थे अगर हम बात करें तो unbranch stem में जो आपको example याद रखना है वो याद रखना है psychus ठीक है और जो branch है यहाँ पर आपको दो example याद रखने है आपकी NCRT according basically gymnast पर में तीन example दिए है कौन कौन से example दिए है pinus, psychus और cidrus ठीक है यह तीन example तो आपको as it is याद रखने हैं बाकि अगर extra मैं बताऊंगो तो आप रख लीजिएगा ठीक है तो क्या क्या example है pinus और cidrus यह आपको याद रखने हैं as it is यहाँ पर आपको जो major काम है वो example याद रखना और यह बहुत ज़्याद इंपोर्टेंट है बहुत high yield examples है इनकी value बहुत ज़्यादा है तो आपको as it is याद रखने है ठीक है दोस्तों चलिए अब हम बात करेंगे leaves की leaves में भी कुछ खास आपको याद रखना नहीं है leaves में बस यह याद रखना है कि साइकस में क्या होता है कई बार pinnately leaves देखने को मिलती है जो कई सालों तक रहती है ठीक है बस एक है लेकिन बहुत ज़्यादा anxiety ने भी इस पर stress नहीं दिया आपको भी नहीं देना है बस य यह तो हमारा इसकी बात हमने कर ली अब जिम्नोस्पम में कई सारे और पॉइंट्स है जो आपको introductory point of view से याद रखने हैं वह क्या points है उनकी भी बात कर लेते हैं कि जिम्नोस्पम को हम spermatophyta बोलते हैं क्या बोलते हैं क्यों बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर seed form होता है क्या form होता है seed तो जिम्नोस्पम को अकेली को spermatophyta नहीं बोलते हैं जिम्नोस्पम और एंज्वस्पम दोनों को ही हम क्या बोलते हैं इस पर metophyta दूसरी चीज और क्या याद आपको रखना है इसमें आपको एक point यह याद रखना है अभी हमने बात की थी कि यहाँ पर जो ovule है वो ovary wall से covered नहीं है ovule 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 से covered नहीं है तो इसकी वज़ा से क्या होता है जो हमने बात की थी ovule ovule से covered नहीं है तो इसकी वज़े से यहाँ पर क्या होगा कि यह कभी भी आपका किसमे convert नहीं होगा fruit में तो यहाँ पर आपको seed formation तो देखने को मिलेगा लेकिन कभी भी fruit formation नहीं मिलेगा तो इसका क्या result होगा no fruit formation no fruit formation ये point आपको याद रखना है ठीक है दोस्तों बहुत high yield point है as it is आपको याद रखना है और क्या point आप इसमें याद रख सकते हैं gymnos pump vascular plants होते हैं gymnos pump क्या होते हैं vascular plants होते हैं vascular plant क्या मतलब है vascular तो sir teradophytes भी थे बिल्कुल teradophytes vascular plants थे ठीक है और वही चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिलेगी क्या ये क्या है vascular plants और वही सेम चीज़ इनमें भी देखने को मिलेगी कि इनका जो xylem होगा xylem में क्या absent होगा vessels और phloem में क्या absent होगा companion cells ठीक है हलाकि जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा albumness cell और seep cell के बारे में लेकिन अभी उसकी detail में आपको नहीं जाना है कोई उसका sense नहीं बनता है ठीक है दोस्तों तो ये कुछ points आपको याद रखने है ऐसे ही अगर यहां पर आप बात करें और थोड़ी बहुत detail से एक बहुत important point आपको याद जो रखना है मैं यहां उपर लिखूँगा उसको red wood sequoia यह one of the highest largest tree species है और यह जो आपका redwood sequoia मैंने लिखा यह oldest trees में भी आते है ठीक है length तो ही जादा 100 meter cross कर जाते है और यह आपके oldest tree में भी आते है तो यह point आपको याद रखने है है ठीक है दोस्तों चलिए तो इसके अलावा और क्या चीज़ हम देख सकते हैं वो है life cycle किसकी जिम्नोस्पम की उसके बारे में हम बात करते हैं बेना देर की हुए एक point हम और discuss कर सकते हैं हलाकि life cycle के अलावा भी कि जो जिम्नोस्पम है इनकी जो habit है वो या तो tree habit भी है और arboroscent habit भी है मतलब woody भी है और इनकी जो habit है वो creepy habit भी है creeping habit का मतलब यह shrubs की तरह भी रहते हैं बेल की तरह भी रह लेते हैं ठीक है तो इनकी tree habit की अगर हम बात करेंगे तो वो point भी आप note कर लीजेगा like woody habit भी है woody तो हैं प्लस यह shrubs की तरह भी रह लेते हैं किसकी तरह shrubs तो यह point भी याद रख लीजेगा along with all other points which we are discussed earlier चलिए तो life cycle की हम बात करते हैं किसकी life cycle जगे चाहिए होगी इसलिए मैंने life cycle इतना top और उपर side में लिखा हुआ है ठीक है दोस्तों जगे की बज़ा से चलिए तो start कहां से होगी यह life cycle सबसे important चीज sporophyte मैं थोड़ा छोटा छोटा लिखूँगा इस बार क्योंकि life cycle complete हो जाए जिससे की नहीं तो यह complete होना इस point page पर बतलब सरी इस board की length की according छोटा पड़ जाएगा board ठीक है तो पहले sporophyte बनेगा sporophyte कैसा होगा 2N लेकिन मैं इसको start करने से पहले एक point आपको clear करना चाहूँगा जो major plant body है वो कैसी है sporophytic है gametophytic नहीं है sporophytic body है और diploid body है ठीक है तो plant body कैसी है major list की 2N तो start कहां से होगी life cycle 2N से यह point I hope सबको clear होगा इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए ठीक है sporophyte यहां से आपन बात करते हैं तो क्या बना micro sporophylle micro sporophylle से क्या बना micro spor angium क्या बन गया micro spor angium ठीक है micro spor angium से आपको क्या मिलेगा micro spor mother cell micro spor mother cell ठीक है अभी यह मैं मिल वाली बात कर रहा हूँ इस तरफ ठीक है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वहां तक complete हो पाएगा तो मैं कुछ कोशिश करता हूँ कि इसको कर लूँगा micro spor मादर से इसके बाद क्या form हुआ होगा इसके बाद यहां पर हुई होगी पूरी स्टेज कैसी चल रही है आपकी डिपलाइड ठीक है दोस्तों डिपलाइड micro spor से आपकी है प्लाइड स्टेज चाल हो गई है micro spor के बाद जिसका नंबार आएगा वो है male gametophyte male gametophyte ठीक है यह आप pollen grain इसके बाद वाली स्टेज को भी बोल सकते है male gametophyte के male gamet बनेगा उसको आप क्या बोल सकते है pollen grain male gamet ठीक है दोस्तों अब इसके बाद यहां तक की जो स्टेज है यह कैसी स्टेज आएगी है पलाइड आई होप यहां तक सब को देख रहा होगा यहां तक देखने में किसी को कोई problem चली अब start हम यह complete नहीं हुई है लेकिन हम start करते हैं यहां से यहां पर क्या आएगा फिर से भाई sporophyte sporophyte के बाद यहां पर micro की जगे मेगा sporophylle अच्छा दोस्तों एक important चीज life cycle कभी भी tough नहीं होती हम अपने हाथनों से उसको tough बना लेते हैं अगर जिस form में मैं पढ़ा रहा हूँ इसी form में अगर आप life cycle को याद रखेंगे तो life cycle आपके दिमाग में अच्छे से fit बैट जाएगे लेकिन अगर आप रट्टा लगाएंगे कि यह sporophylle, skew पर, sporangia जो language point of view में language के according दिया रहता है तो वो बहुत tough हो जाता है simple सी बात sporophyte है sporophyte में micro sporophylle आएंगे फिर micro sporangem आएगा उसके अंदर micro spor mother cell आएंगी उनमें meiosis होगा तो क्या बन जाएगा micro spor उनमें germination होगा ठीक है, germination से क्या आजाएगा male gametophylle बन जाएगा फिर male gamet बन जाएगा यहाँ तक की stage मुझे नहीं लगता कहीं किसी को दिक्कत होनी चाहिए फिर से बात करते हैं यहाँ पर mega sporophylle बन गया mega sporophylle के बाद यहाँ पर क्या form होगा mega sporangem mega sporangem mega sporangem के बाद यहाँ पर क्या आएगी mega spor mother cell mega spor mother cell यहाँ पर एक interesting चीज आएगी जो मैं आपको अभी बताऊंगा इस life cycle को थोड़ा extend करने के बाद फिर यहाँ पर आपको क्या formation दिखेगा किस चीज का formation दिखेगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे mega spor mega spor यहाँ पर आप बोल सकते हैं formation हो जाएगा R की गोनिया का नाम भी लिखा है कई books में जो आपके पहले चलती थी आप important नहीं है तो NCIT ने गाइब कर दी है ठीक है R की गोनिया का नाम याद रखिएगा यहाँ पर ठीक है और यह सारी कैसी stage चालो गई अब N यह कैसी stage थी सारी की सारी 2N diploid stage थी अब कैसी आ गई है haploid अब आपका क्या form हो रहा है यहाँ पर आपका जो basically sorry मैंने mega spore पहले लिख दिया है I'm so sorry mother cell के बाद यहाँ पर R की गोनिया का formation बता दीजे जादा better रहेगा और फिर आप mega spore बोल दीजे ठीक है अब इस stage के बाद क्या होगा यह pollen grain क्या करते है इस stage पे आते हैं और इनका fertilization होता है तो मैं fertilization को basically यहाँ पर show करूँगा कहाँ शो करूँगा इस जगाप इस जगाप है तो यहाँ क्या form होगा zygote zygote के बाद आपका वहई embryo embryo के बाद seed seed के बाद बापस से sporophyte यह point अब आप समझ यह गामत क्या लिखना जा रहा हूँ यह आप है यह जो stage लिखी होई है यह फिर से कैसी stage है पूरी की पूरी 2N यह जो stage आ रही है छोटी सी stages आ रही है यह जो छोटी सी stages आ रही है यह कैसी है N ठीक है यह point मैं शायद किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब एक important बाद आती है सर यहाँ पर fertilization हुआ वो आप हरमेशा बताते थे कि fertilization की कुछ methods होनी लेकिन आपके syllabus के according है मैं मना नहीं कर रहा हूँ आपके syllabus के according fertilization को normal fertilization consider किया गया है fertilization की detail में नहीं गया गया है फिर भी मैं आपको बता देता हूँ या fertilization दो तरह से होता है जो sectional production होता है उसको एक को बोलते जूडियो साइफनोगेमी एक को बोलते नॉर्मल साइफनोगेमी साइफनोगेमस तो यहाँ पर जो male gamit होता है वो motile होता है साइफनोगेमी में साइफन टर्म लगा है साइफन टर्म यूज होता है कोई tunnel या फिर बांसुरी लाइक structure के लिए तो यहाँ पर आपको क्या formation देखेगा pollen tube का formation साइफनोगेमी में तो दो तरीचे से हो सकता है या तो जोडियो साइफनोगेमी या फिर साइफनोगेमी दो तरह से fertilization यहाँ पर हो सकता है अब बात आती है थोड़ी सी इनकी बात करते है जो detail की बात है क्या बात है वो पहली चीज़ मैंने बोला था मैं पढ़ाऊंगा तब मैं इसको importance दूँगा अभी जब थोड़े देर पहले बोला था इसको बहुत important point है यहाँ पर क्या होता है मेगा इस्पोर मदर सेल जो बनी है उससे जो माइक्रो सोरी मेगा इस्पोर बनते हैं वो चार बनते हैं इतने बनते हैं चार और उसमें क्या होता है कि new sales का formation होता है अंदरी ठीक है new sales के formation होने के बाद वहीं उसके उपर एक covering चड़ जाती है जिसको हम बोलते हैं integument क्या बोलते हैं integument हाला कि यह सारी चीज़े हैं आप detail में जब sexual reproduction in flowering plants पाड़ेंगे chapter number 2 12th class का तब हम detail से discuss करेंगे पर मैं थोड़ा सा hint यहां पर देखे चलूँ क्योंकि कई बच्चे यहां पर 11th के भी हैं जिनको इस बारे में कोई idea नहीं होगा ठीक है दोस्तों तो यहां पर actual में हो क्या रहा है new sales का formation हुआ new sales के ऊपर ऊपर covering होती है जिसका हम बोलते हैं integument ठीक है और उसी integumented integumented यहां पर मैंने term use ovule नहीं किया है ठीक है integumented जो आपका mega sport बना है उसी को हम क्या बोल देते हैं ovule क्या बोल देते हैं ovule याद रखिएगा वह बहुत high yielding point है लोग कई बार confused रहते हैं उसमें ठीक है और यह सारी जो चीज़ें यह सारी चीज़ें कहां पर होती है जो कौन वाला पार्ट होता है इस्टोबला या फिर हम कौन जो बोलते हैं उसके अंदर होती है यह सारी चीज़ें ठीक है अच्छा अब एक important point और बताना चाहूंगा मैं वहाँ पर जो new cell था वहाँ दो cell होती है ठीक है तो एक cell से तो आपका जो new cell बन गया एक cell जो होती है वो आपका क्या बना देती है gamete formation करती है gamete formation तो यहाँ पर आपका जो एक cell बचती है वो क्या कर देती है female gamete और यहाँ पर तो आपके male gamete होते ही है दो दो male gamete होते है अब important बात समझिएगा मैं उसको अभी note भी करवा दूँगा लेकिन पहले आप सुन लीजिए चलिए तो जो एक cell वहाँ पर जो थी जो बेसिकली जो new cell था हमारा बन गया था एक cell तो हमने क्या बोला था क्या बना दी उसने female gamete एक cell वहाँ पर मेगाइस्पोर होता है वहाँ पर जो बाकी मेगाइस्पोर हो तो खतम हो जाते है लेकिन यहाँ पर यही चीज आगे जाके क्या फॉर्म कर लेती वहां की जो एक cell होती है वो बनाती है endosperm क्या बना लेत आपको याद रखना है अगर मैंने कुछ गलत तर्म यूज किया मुझे याद नहीं मैं एक्जेक्ली बोला क्या था पर endosperm आपको याद रखना है endosperm endospor न बोला हो मैंने इसलिए मैं वापस से इसको repeat कर रहा हूं endosperm ठीक है functional endosperm अभी endosperm की काफी debate है ठीक है endosperm की debate हैं इसके बाद हम endosperm की debate करने वाले हैं तो पहले हम endosperm की debate कर लेते हैं उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे ठीक है दोस्तों चलिए यह आई ओप life cycle तो सबको clear हो गई होगी endosperm की हम बात करने वाले हैं चलिए एंडosperm की क्या खास debate है बेसिकली जो endosperm है यह जो हमारा एंडosperm होता है उसमें होता है 3N लेकिन यहां पर कैसा होता है सिर्फ N क्यों यहां पर होता है क्यों क्यों क्योंकि यह direct किस से बनता है डायरेक्ट बनता है मेगा इस्पोर से कि एंड बिफूर फर्टिलाइजिशन अभी हम एंडosperm की थोड़ी इसी बात करेंगे जिम्नोसperm को हमने बात की थी तो यहां पर जो डायरेक्ट करते है यह चीज़ आपको और फ्रियर हो गई होगी यह पॉइंट रखीगाई दोस्तों यहां शायद तक किसी को कोई डिक्त नहीं होगी हूँ पॉइंट क्लियर आपको इसके अलावा आपको एक दो पॉइंट और याद रखने आपर वह पॉइंट्स क्या है कि यहां पर जो इनका gametophyte होता है बहुत short lived होता है और dependent होता है किसके उपर sporophyte के उपर तो हम जो बात कर रहे थे कि bryophyta और pteridophyta में जो हमने पढ़ाता कि male gamet और female gamet का existence है वो independent होता है लेकिन जब आप gymnosperm और angiosperm की बात करते हैं तो उसमें यह जो existence है इनका independent नहीं होता है याद कीजिए कि मैंने सलेज नेला की एक बार बात की थी कि वहाँ पर female gamet और फाइट के अंदर कुछ दिर तक वो development वहाँ पर होता है female gamet के अंदर और इसी को हमने बात की थी कि यह evolution है किसका seed history का यह आपको point मैंने last last में बताया था थोड़ा सा remind करने की कोशिश कीजिएगा और बहुत important point था high yielding point था ठीक है दोस्तों तो यह कुछ points आपको as it is याद रखने हैं यहाँ पर ठीक है अच्छा इसके बात जो हम बात करने जा रहे हैं वह बात है अब स्वारी डारेक्टरम एक्जामपल्स की बात भी कर सकते हैं यहाँ पर लाइफ साइकल हमारी यहाँ पर complete हो गई है लाइफ साइकल के बात जो important point है वह है कि इनके एक्जामपल्स की हम बात करते हैं थिक तो basic हली हम दो classes में डिवाइड करते हैं एक होते हैं साइकेड़ फाइटा हाला कि इसकी जरूरत नहीं थी आपके NCRT ने नहीं दिया है लेकिन मैं फिर भी major major classes में डिवाइड करके इसलिए बता रहा हूं कई लोग कितना भी उनको ब बोल चुके NCRT करनी है फिर भी वो other questions करेंगे पिछले 15 साल के पुराने सवाल भी लगाएंगे तो उन महापुरुचों के लिए मैं थोड़ी सी hint दिये दे रहा हूं नहीं तो बाद में परेशानी होते रहेंगे माफ कीजिएगा फिर से हमारा जो कैमेरा हमेशा की तरह बंद होता है फिर से बंद हो गया था तो मुझे नहीं पता आपका कहां से चुटा है पर मैं repeat किये देता हूं जिम्नोस पम को हमने दो में डवाइड किया है दो classes में basically ठीक है तो यह classes कौन कौन सी है में psychedophyta और coniferophita और psychedophyta में भी psychedophilicles आपको याद मतलब जेुसका पहले तीन class मैं तीन audiences में डवाइड किया psychedophilicles ठीक है और psychedophil Belgian में आपको यह याद रखना है कि इसके ज जितने भी plants है वह extinct हो चुके है fossil plants है जिनको मैं याद नहीं रखना है बस इतना से आपको याद रखना है psychedophilicals में ठीक है दोस्तों आप आते हैं इसमें second benetatetales और last इसमें आते हैं psychedales psychedales dales I am so sorry ठीक है बैने टेटेलस में आपको एक example याद रखना है William Sonia क्या याद रखना है William Sonia William Sonia actual में है ये भी fossil plant living fossil भी नहीं ये fossil है proper fossil plant है याद क्यों रखना है क्योंकि हमारे एक Indian scientist थे ठीक है father of plantology भी बोला जाता है उनको professor बीरवल सहनी ठीक है उन्होंने इस plant के fossils को निकाला था खो जाता इसलिए हमको नाम याद रखना है तो नाम इनके साथ किसका याद रखना है आपको याद रखना है थोड़ा सा psychedeles इसमें जो psychedophytus है इसमें important स्रफ psychedeles है psychedeles में आपको याद रखना है दो example अगर याद रख पाते हैं एक तो जामिया जामिया पिग्मिया ठीक है और दूसरा आपको याद रखना है साइकस साइकस को हम एक और नाम से बलाते है सागो पाम साइकस में आपको एक और पॉइंट यहाद रखना है कि जिसको ओवियूल का साइज होता है वो होता है 7 cm यह सबसे बड़े होते हैं ओवियूल के साइज के अकॉर्डिंग जब देखा जाता है तो यह सबसे बड़े होते हैं एक और important जी साइकस में ज़े याद रखने हैं कि इनमें female कॉन absent होती है female कॉन absent होती है ठीक है तो यह कुछ point आपको याद रखने है किस के regarding साइकेडो फाइटा में भी साइकस के regarding बाकी सब तो फिर भी चल जाएगा लेकिन यह आपको point याद रखने रहेंगे ठीक है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते आगे क्या है poniferophyta poniferophyta में जो हमको याद रखना है basically वो आपको यहाँ पर चार याद रखने है ठीक है दोस्तों पहला आता है gingkoils gingko gingkoils दूसरा आपको याद रखना है quad details तीसरा आपको याद रखना है coniferals यह सारे order है और यह last आपको याद रखना है details ठीक है दोस्तों तो यह चार आपको as it is याद रखने है अच्छा gingkoils में जो example आपको याद रखना है वो है gingko biloba gingko biloba में एक खास बात याद रखेगा यह बहुत advanced होता है gingkoils ऐसा नहीं है कि यह इसमें advancement की कोई चीज नहीं है लेकिन इसमें दिक्कत क्या है कि इनमें जो male gametophyte है male gamet है वो होते हैं motile इसलिए हम इसको क्या मानते हैं काफी previous मानते हैं काफी lower organism मतलब lower plant मानते है lower gymnosperm मानते है be precise अगर मैं बोलने तो ठीक है दोस्तों तो gingko biloba याद रखना है ठीक है quad details की हम बात करते है quad details में आपको याद रखने जैसा कोई भी जो plant है gymnosperm का वो याद नहीं रखना है quad details आप भूल जाए extinct हो चुका है कोई sense नहीं है इसको याद रखने का coniferals ये largest gymnosperm होते है largest gymnos मैं लिखने के बाद मैं टा दूँगा क्योंकि इसमें examples काफी सारे आपको देखने है इसी में आपके आते हैं pinus pinus ठीके दोस्तों इसी में आपका आता है abys balsam इसी में आपके आते हैं arowcaria इसी में आपका आता है cidrus ठीके दोस्तों pinus, abys, arowcaria, cidrus ठीके इसी में आपके आते हैं juniparas इसी में आपके आते हैं sequoia सिकोया एंड मेटा सिकोया ठीक है दोस्तों तो ये कुछ एक्जामपल्स आपको याद रखने किसमें कॉनिफेरेल्स में कॉनिफेरेल्स में पहला जो पाइनस है इस पे हमको मिलता है टर्पेंटाइन ओईल इसकी एक स्पीशीज होती है पाइनस की उससे हमको क्या मिलता है टर्पेंटाइन ओईल अच्छा तो एबीज के हम बात करते है एबीज से हमको मिलता है बेसिकली कनाडा बालसम क्या मिलता है कनाडा बालसम और ये इसका यूज क्या है कनाडा बालसम और ये जो एबीज बालसम प्लांट है इससे हम स्लाइड से हम बनाते हैं, जो प्राइड में हम स्लाइड ही हुता है, ठीक है? मािक्रिस्कूपक स्लाइड अरआवके तक हम बात करते हैं, तो अरआवके तो सह मिलता है बेसिकली क्रिस्मस ट्रि, आपने धी स्लाइड सी करस मत Troy सुना होगाックATE है सिड्रस मिलता है सिड्रस सिड्रस I hope शे सुना हो ठीक है तो सिड्रस आप ऐसी याद रख लिजाएगा ज्यूनी पेरस का एक्जाम्पल भी ज्यूनी पेरस में भी आपको याद रखना है इससे हमको उइल मिलता है वह उइल हमको resolution बढ़ाने में ते उल्डेस थे ठीक है मैटा सिकोया यह भी एक फॉसिल फॉसिल प्लांट बेसिकली लिविंग फॉसिल है जो सिर्फ अभी हमको कहां मिलते हैं चाइना वैली के अंदर ठीक है दोस्तों तो यह आपको एक्जामपल से आध रखने हैं नेक्स्ट है नीटेल्स क्या है नीटेल लास्ट है वैल विश्चिया ठीक है अब आपको जो यह एक्जामपल दिख रहे हैं नीटेल्स फेमली के यह सबसे एडवांस जिम्नोस्पम है इनमें आपको वो फीचर्स मिल जाएंगे लाइक हमने जब बात कीती जायलम में वैसल्स नहीं होती है तो इनमें कई सारों में वैसल्स मिल जाएंगे आपको ठीक है और भी कई सारी चीज़े हैं जो बाकी जिम्नोस्पम में नहीं होती है इनमें एडवांस होते हैं यह बेसिकली जिम्नोस्पम और एंजिस्पम की लिंक है ठीक है तो आपको यह पॉइंट्स एक्जैक्ट याद रखने है एक लास्ट जो मैं बताना चाहूंगा वो है इफेड्रा इफेड्रा क्या होता है इससे मेडिशनल मतलब मेडिशनल चीज हमको मिलती है इफेड्रिन ठीक है जो बेसिकली हमको कई सारे एथिलीट्स इसको मिस्यूज भी करते है ठीक है और यह काफी हेल्फुल है काई सारी जो इफेड् की नहीं हो सकता के kingdom Pancy मैं एंच्योथ भी आते हैं बहुत ड़ेटेल से नहीं जाएंगे क्योंकि एंच्छाइंगे की बहुत जादा है 11 में भी जम आपना है ゃह को लेकिन हम पुर्द थोड़ी शी बात करेंगे एंच्योथ एंच्यूथ को Machine नहीं خ genuinely बोलाता हो साइफोन और गैमी बोलीती है सब के सब एंजोस्पम में होता है यहां कि जो इंपोर्टेंट बात है वह यह आपको याद रखना है सेविन सेल कि एट नियुक्लियर्ट स्टेज काफी लोगा नहीं देखा होगा कोई डाउट नहीं है इसमें ठीक है दोस्तों ठीक है मैं इस तरह से बना रहा हूँ कोई उपर नीचे उल्टा बना सकता है कोई दिक्कत नहीं है जिसका जैसा मानें बस यह याद रखना है कि यहां पर एग सेल है और एंटिपोडल सेल है ठीक है और यह चैजर सेल है इस अंटिपोडल सेल यह आपके प्लार नूटी आई यह आपके वेलर नुटीड यह आपके दो सिनेर्जेत यहां होता क्या है बेसिकली यह 7 रेकेसेट बनी बने नहां एक तो आपका fertilize करता है इस egg cell के साथ ठीक है दोस्तों और जो दूसरा होता है वो इसके साथ fertilize करता है तो basically यहाँ पर क्या हो जाता है आपका double fertilization और इस particular जगे पर क्या होता है triple fusion तो यहाँ पर जो central cell होती है यह तो convert जाती है primary endospam nucleus में जो कि endospam form भी आगे जाके जो 3N stage बनी है यही आपकी क्या बन बोलते है endospam बनता है यह 3N ही आगे जाके क्या form कर लेगा endospam ठीक है दोस्तों और यह आपको जो egg cell और इससे यह बना यह zygote बनाएंगे वो क्या बन जाएगा आपका 2N होता है zygote ठीक है आपको इसी फॉर्म में याद रखना है और आगे आपको यह भी याद रख सकते ओवियूल आगे जाके क्या बन जाता है सीड बन जाता है मतलब जो डवेलप्मेंट फेज होता है उसमें ओवरी आपकी फ्रूट बनाती है ठीक है दोस्तों यह जो प्राइमेरी था वो था Alternation of Generation के बारे में हमने कोई बात नहीं की थी उसकी बात हम थोड़ी सी करेंगे क्योंकि मैं Alternation of Generation का नाम काफी पहले से ले रहा हूं लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप सबको यह चीज क्लियर हो गई होगी फिर भी मैं रिपीट किये देता हूं क्योंकि बहुत बड़ी चीज नहीं है, Alternation of Generation में तीन चीज़ें होती है, तीन तरह की Life Cycle होती है, या तो होती है Haplonic, या होती है Diplonic, और या होती है Haplodiplonic, Haplodiplonic, ठीक है दोस्तों, Haplodontic मतलब जिनकी पूरी की पूरी बोडी में कभी डिपलाइड स्टेज सर्फ एक बार आती है, जो कि Zygote फर्म होता है, Zygote बनते ही क्या हो जाए, Direct Miosis, तो वो कैसी स्टेज होगी Haplodontic, ये चीज क्लियर होगी शायद सबको, मैंने दुबारा रिपीट किये देता हूं, पूरी प्लाइड बोडी कैसी होती है, Haplodontic होती है, इनमें डिपलाइड स्टेज सर्फ एक बार आती है, और बनने के साथ ही जो Zygote फर्म होता है, उसके तुरंत बाद ये उसमें Miosis हो जाता है, और वापस से Haplodontic साइकल चाल हो जाती है, तो ये कैसी साइकल होती है, Haplod Diplontic में पूरी प्लाइड साइकल कैसी होती है, Diplontic होती है, यहाँ पर सर्फ जो Gamete बनते है, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Zygote, यहाँ पर सर्फ एक बार ये 2N स्टेज आईगी हो, यहाँ पर एक बार ही क्या आईगी, Haplod stage, जिसको हम क्या बुर रहा है, Gamete stage, तो यहाँ चीज क्लियर हो गए योगी शायद सबको, लेकन यहाँ पर बात होती है, Dominancy की, यहाँ पर Haploid stage भी आएगी और Diploid stage भी आएगी, तो यहाँ जो लड़ाई है, वो बेसिकली, वो है दो लोगों के बीच में, Bryophyte, और यहाँ पर है Teredophyte, इसकी examples आप Automatic बता सकते हैं, थेलोवाइटा से जब हम बात करते हैं, थेलोफाइटा बेसिकली इनकी बात करते हैं, थेलोवाइटा अभी नहीं, उससे पहले ही चली जाइए, अब तो ब Municipalactic में, ब्रायोवाइट और Teredophyte यहाँ पर हमने क्या बात की थी, गैमेटोफाइट जादा Dominating था, तो मतलब यह जो condition थी वो क्या थी? हैपलो डिपलॉंटिक और यहाँ पर डिपलो हैपलॉंटिक बोला था हमने आपको याद होगा शायद तो यह चीज यहाँ पर याद रखेगा बेरायोफाइट और टेडोफाइट याद रखेगा हैपलो डिपलॉंटिक की कंडिशन में आ रहे यहाँ पर आपको याद रखना है जिमनोस्पन अंजियोस्पन एक स्पेशल एक्जामपल फ्यूकस यहाँ पर भी स्पेशल एक्जामपल के नाम पर तीन हाँ आपको रखने थे एक्टो कार्पस का मैंने नाम लिया था रखना चाहे तो पॉली साइफनिया केल्प्स का इनका नाम भी आप याद रख सकते हैं ठीक है दोस्तों अच्छा यहां की एक्जामपल्स मुझे नहीं लगता ज़रूरत है इसके अलावा किंग्डम प्लांटी में और बहुत जादा चीज़ें इंपोर्टन नहीं है हाला कि अगर आप बैक्टेरिया की यूजस के फॉर्म में अगर आप चीज़ें लेना चाहें तो बहुत वाइड हो जाएंगी चीज़ें जो माइक्रोब्स चेप्टर है वो उसमें हम डील करेंगे ही फिर भी अगर किसी को भी किसी भी तरह का डाउट होता है तो आप खुलके पूछ लीजिएगा मैं कोशिश करूँगा कि फंजाई के बाद से किंग्डम प्लांटी वाला जो पार्ट है आपका इसका मैं रिवीजन एक बार करा दूँ 15 से 20 मिनिट में मैं पूरा कोशिश करूँगा उस चीज़ का और नेक्स चेप्टर जो में स्टार्ट करेंगे जो कई लोग की क्वेर ही होती है चेप्टर कंप्लीट होने के बाद वो होगा हमारा एनिमल डाइवर्सिटी ठीक है तो डैट्स आल फॉर टोड़े थैंक यू गाइस